एक दिन भगवान कभीर परमेश्वर जी ने कहा कि भी मैं बगतों के या घरों पर चालेगे कि दूर संबाल के आते हैं अपनी फंसल को कौन कौन चलेगा एक तो बाजीद जी और एक कमाल कमाल के लिए महाराजी मैं तो आपके साथ और से चलूँगा आपके स्विधाओं का स सब ध्यान ठोड़े रख सकते हैं परमात्मा कभीर परमेश्वर जी बोले ठीक है बेटा चलो अब वह फरीद जी ना वह वाजीद जी जिसने राज त्याग दिया था मुसल्मान थे वह और जंगल में जाका बैठीके थे वहां भी परमात्मा उनको मिले थे बेटा गर त्य जागनता है राज जागने से और जंगल में कुटी बना लेने से परमात्मा प्राप्ती अल्हा प्राप्ती नहीं होगी जब तक आपकी साधना ठीक ना होगी तब परमेश्वर नहीं को ग्यान दिया था उसके बाद वह मालक के पास आ जाते थे सच सुनते थे और फिर अप अमन नेकी और उनका पुतर से वो जो बारा तेरा वरस की उमर का था वो लड़का वो लड़का कह रहा था अपने माता पिता से के माता कभी भगवान का हमारे गुर्देव अपने घर पर भी आ जाएंगे अब मा कह रही थी बेटा उनके तो लाखों से सो गये हैं अब किस- साथ ही रहते हैं हमारे अंग संग रहते हैं बेटा वो तो पल भी दूर नहीं होते हैं कुछ लड़के कह रहे थे वहां हम खेलते हैं ना कुछ कह रहे थे कि तुम्हारे गुरु तुम्हारे घर आते हैं कभी तो मैंने उनसे यही कह था कि हमारे गुरुजी के तो लाखों स से किस-किस के घर जाएंगे भी यह हमारे तो साथ ही रहते हैं तो वो मुझे चिडा रहे थे कि तुम्हारे गुरु जी तो राजाओं के घर जाते हैं, शीकंदलो जी के घर जाते हैं, बीर सिंग बगहिला कासी के नरेश के घर जाते हैं, तुम्हारे गर कंगाल के कोन आएग ये गुरू लोग तो बड़े बड़े लोगों के पास ही जाते हैं तब लेकिन कहा बेटा ऐसा मन में भी मतला न हम अपने भगवान अपने गुरु देव से परिचित हैं उनको राजा और रंक एक समान है आप ये बात बेटा फिर ना दो राना फिर कहता है लड़का के माता जी मैं ऐसा नहीं मानता हूं लेकिन मेरी आत्मा ये कह रही है उनका मूँ बंद हो जाएगा एक बार गुरु जी अपने घर आ जाए तब उन सम्मन ने कहा बेटा आमने समाज को नहीं देखना कौन क्या कह रहा है पता नहीं कल कोई कुछ कहेगा इस समाज की देखकर चरके तूसरी राम्चंदर जी ना अपना नास कर लिया था एक दूपी के कहिंट Democrats हैं सीता जी को घर से निकाल लिया क्या समथदारी करी उनों ने क्या सुने समाज की जब सीता जी को स्री रामचंदर जी रावन की कैद से छुड़वा कर लेकर चलने लगा तब उसके मन में यही बात आई थी कि लोग वहाँ वेंग मारेंगे जो कहेंगे यह दसरत का पूतर रामचंदर और सीता बारावरस तक उसके रावन के पास रही उस औरत को स्विकार करके लिया यह कुल्टा है उसके लिए उसने सीता से सरत रख दी थी कि रावन भी मार दिया कई करोड सैनिक मर गया पसमें लड़कटके और सीता को छुड़वा लिया और फिर भी स्रीक रामचंदर जी ने कहा कि मैं परिक्षा लेकर ही तुझे ले जलूँगा घर पे नहीं मैं समाज का सामना नहीं कर सकता है क्या परिक्षा लूँगा कि अगनी में जला के देखुदा का hydraulुगा जलते गई तो मर जागी तू कुल्टा है और नहीं जली अगनी में तो तू बिल्कुल निस्कलंक है ऐसा ही हुआ था अगनी में सीता जी को बठा दियागा था और वो भी सेहर्स बैठी थी ठीक है आप किसी तरह परिक्षा लो मैं अपने धर्म पर सत्य हूँ सही हूँ अगनी ने सीता जी को जला नहीं था सेहकुसल बैठी रही थी कुछ नहीं वाद तब स्री राम चंदर जी को संतुष्टी हुई थी और सीता को घर लियाए थी और रात को एक धोबी रातरी किसमें भेस बदल कर राम चंदर जी घूम रहे थी अपनी आई होदा में नगरी में के कोई मेरे सासन कालम है कोई दुखी पराणी ना हो उसकी पुकार मेरे तक ना पहुंची हो किसी कारण से राजदरवारी ना लाए हो तो वो स्विम जानना चाहा करते थी नगरी में घूमा करते थी एक दो भी अपनी दो बंडने पीटन लाग रहा और वो किस दोस में पीट रहा था उसकी पिटाई कर रहा था कि वो लड़ जगड के घर से चली गई थी और दो तीन दिन में वापस आई थी तो वो कह रहा था कि मैं दसरत के पूतर रामचंदर जैसा नहीं हूँ बारा वरस तक राउन के पास रहने के उपरां सीता को घर ले आया है अब रामचंदर जी वापस आगे और सुबह अपनी पतनी को घर से निकाल जै जबकि वो गरब वती थी अपने अत्माओ आमिन को मरियादा पर सोतन कें और बड़े अच्छे नहाकारी को है यूके नहीं किया उस राजा ने एक गरब वती इस तरी को अर जबकि प्रिक्षा लेकर आया है उसने अपना कॉन्फिडेंस क्या रहा समाज के सामने समाज तक पता नहीं क्या कही का कलने अपना भी वेक कहा गया उनका और अजारों आदमियों के सामने उसने प्रिक्षा ली थी सीता जी कि अगरी मन नहीं जली थी वो और सब को पता था सब ने बता जिया था ऐसे ऐसे माता निस्कलंक है और फिर अपनी क्रियां पर विश्वास नहीं हुआ और एक गर्ववती लड़की को अपनी पत्नी को बाहर निकाल दिया और कारण क्या बताया कि मैं लोगों की दंट कर ये वेंग नहीं सेहन कर सकता हूँ फिर कल ने कोई किसी और के बारे में कह देगा कोई पर सो मा के बारे में कह देगा उनको निकाल देना अपना कॉन्फिडेंस हो राजा का लोगों के कहने से क्रिया करता है चिर राजा ठेक नहीं है तो पुन्यात्माओं गर्से निकली थी सिता और कलेदा दड़का मारा अब कैसे उसे नपना जियो निर्वा किया होगा कहां कहां गई होगी कि अबना जाने किस परकार के दुष्ट लोग जंगलों में रहते होंगे कैसे परिशान करने की चेश्टा की होगी ना भी होई हो लेकिन एक सोचा जा सकता है और रहम नहीं बगवान के अर उसको बगवान का आगरते सम्मन ने अपने पूतर से ये कहा के बेटा समाज की नहीं सुना करते हैं हमने अपने गुर्देव की बातों पर विस्वास होना चीए उनके प्रते क्रिया पर विस्वास हो मिटा इतनी कुछ चर्चा वो कर ही रहे थे आपस में इतने में वो तिनों प्रमात्मा कबीर देव जी और दोनों उनके सिस बाहर एक थोड़ी सी दूरी पर एक छोटा सा चप्र डाल रख्या था मेंगेट के उसके वी समय था उनका मेंगेट और पीछे वो बातें कर रहे थे उससे बीच में आंगन था और पीछे एक जोफड़ा और डाल रख्या था और उसमें बैठे वो बातें कर रहे थे आवाज लगाई परमेश्वर ने के भई कोई है घर पे अब नेकी ने कहा कि बाहर ऐसा लगता है जैसे गुर्देव जी बोले हो अब सम्मन कहने लगा कि आपां चर्चा कर रहे ना वगवान की इसलिए हमें हमारे कान बाज रहे हैं परमा तुम्हा या कैसे आ सकते हैं इतनी दूर तो थोड़ी देर में फिर आवाज लगाई कि अब भी सम्मन है क्या गरपे अब फिर तो उनकी तिन्नों की एक दम उदर ही नजर गई सामने देखा देखा परमात्मा गेट के बाहर खड़े हैं तिन्नों बागए नंगे पेरो अर न्यों खड़े होकर तिन्नों मूँ की तरफ देख रहे हैं कि हम सौपन तो नहीं देख करो गुरुदेव तब कमाल ने कहा कि गुरुजी को यहीं खड़ा रखोगे क्या अंदर भी तो लेकर जाने की कहो तब उनकी वह एकदम स्वपना सा टूटा कि आजओ भगवन अंदर आजओ अब अंदर जाके जैसा भी फटा पुराना बिचोना था गद्दा था वो बच हो बगवन शाम का समय हो गया था अब सम्मन बैठके गुरुदेव के पास चर्चा हुई कुसल अक्सेम पूछा यह बगवन बड़ी दया करी है मेरे दाता हम तो अभी आपकी चर्चा कर रहे थे आपका बच्चा यह सेव कर रहा था आप तो अंतरियामी हो आपने इस बच है मालिक आप तो सब जानते हो आप जैसे सुन ही रहे थी हमारी आपने तुरंट हमारी आसा इच्छा की पूरती कर दी ऐसी चर्चाएं कर रहा था कुस देर के बाद कहा भगवन बोजन का सुनाओ बोजन की कहो बात तब कबीर प्रवेश्वन ने कहा वेटा पैदल चल कर आई हैं भूख लगी हम सब को बोजन ट्यार को अब सम्मन गर पे आया अपनी पतनी के पास अंदर जहां उनका अपना अलग जोफडा था जोफड़ी में और कहा नेकी खाना बनाओ गुर्देव के लिए भूख लगी है अब नेकी ने कहा कि हमारे अपने गर पे आज एक अनका दाना भी नहीं है और नहीं आटा है अब सम्मन ने कहा कि जाओ किसी से उधारा ले आओ नेकी कहती है मैं कई घरों में गई थी और उनसे मैंने प्रार्थना की है कि आज हमें आटा उधारा दे दो लेकिन कोई नहीं दे रहा है मैंने उनसे बता दिया हमारे गरूजी आए है और हमने बहुत दिन बना रहा है आटा दे दो उधारा दे दो अब सभी क्या कह रहे हैं वेंग कर रहे हैं उनके साथ उनके साथ मजा कर रहे हैं तान्य मा रहे हैं कि तुम्हारे तो भगवान है ना तुम्हारे ग्रुजी उन्होंने तो सिकंदलो जी का रोग ठीक कर दिया उन्होंने तो कमाल को जीवित कर दिया, कमाली को जीवित कर दिया, रामानंदी को जीवित कर दिया तो क्या तुम्हारे घर पर वो आटा नहीं पैदा कर सकते यानि ये जान कर और करड़े हो गए, किसी ने आटा नहीं डाला, अलांकि पहले मना नहीं करते थे आपस में लेन दिन हो जाता है उस तिन तो उधारा भी नहीं दिया अब सम्मन से नेकी ने कहा कि कोई भी उधारा नहीं दे रहा है तो सम्मन ने कहा कि इला तेरी चूंदडी दे दे तेरा ये चीर दे दे जो उसने ओर्ड रख्या था इसको गिर्वी रखके आटा लियाँगा नेकी ने कहा कि ये फटा हुआ है दो तीन जगे से मैं ये भी लेकर गई थी किसी के पास कि मेरा चीर गिर्वी रख लो और तीन से राटा दे दो किसी ने नहीं दिया कि फटा पड़ा है अब सम्मन एकदम कलेजा पकड़ का बैठी गया जमी इन पर है बगवन आज क्या बनी पहली बार पर महा तुमा आए हमारे गर पर है और आज हम इनको आहर नहीं करा सकते बहुत चिंकित हो गया तब नेकी ने कहा कि ऐसे बात नहीं बनेगी सिंता मत करो कुछ उपाय बनाते हैं वो कहने लगा क्या उपाय बनाएंगे कोई धारा दे नहीं रहा ऐसा हमारे पास कोई कपड़ा ने जिस से हम गर्वी रख दें कोई आइटम नहीं करका अब क्या उपाय बनेगा आप तो हम तो सर्म के मर जाएंगे क्या कहेंगे गुरुदेव कि हम बोदन नहीं करा सके भूख लगी है गुरुदी को तो नेकी नहीं कहा कि आप ऐसा करो रात्री के समय चोरी करलाउती इन से राटा और गुरुदेव को और तुछ इन बगतों को खाना खिला जेंगे वकत से आप कहो गुरुदेव को कि विश्राम करें ग्यान धान करने और सुबह वकत से बोदन बनाएंगे यह समझ जाएंगे तो नेक समझ कहन लगया चोरी करके लाएंगे ठीक कोई बात नहीं तो लड़का सुन रहा सेव वो कहन लगया माता जी गुरुजी भी बताते हैं और आप भी कहा करते हो कि चोरी करना महापाप होता है और आज हम चोरी करेंगे हमारा तो बक्ती का नास हो जाएगा चोरी महापाप होती है तब नेकी ने कहा बेटा चोरी को दान कर देंगे हम वो पाप नहीं कल्लान काकार्ण होगा तो सेव ने कहा माई माता चोरी तो चोरी ही होती है दान कर दे चोरी तो चोरी ही कलाता है चोर के मन में जब दो साता है तो भी तो चोरी करता है तो बनेकी ने कहा बेटा बात सुन ले इस नगरी के लोगों के पास धन भहुत है और ये माया इस जीव की दुस्मन होती है आज इनके माया का नसा बनेगा बेटा और इस नगरी से यजी कबीर परमेश्वर अपने गुर्दे बुखे चले जाएंगे इस नगरी का नास हो जागा बेटा ये पूरा नगर खतम हो जाएगा ये सत कर्मान लेड़ा यजी तुने इस नगरी को क्योंकि हमने इसमें अपना जीवन निर्भा किया है इनको बचाना है तो बेटा सोरी कर लियाओ तो सेव के ओढ़ी ठीक माता फिर कथा सुनाई माता ने कथा सुनाई कि एक एक नगर में ऐसे ही माया के ये पुजारी रहा करते थे ये माया के धन्वन्त रहते थे एक सिद्पुरस और उसका सिस आकर के नगरी से बाहर जंगल में बनी में बैठ गया अब वो इतने अभिमानी हो गए थे पैसे वाले वेक्ती किसी को दान देख्षना भी देनी बंद कर दी थी उन्हों अब उस सिद्पुरस ने उस लड़के को भीजा अपने को कि जा बेटा भिक्सा मांग ला नगरी में वो लड़का युवा लड़का था पंदरा सोला साल का जग ठारा उनिस वरसका होगा अपनी दोली लेकर के पहुँचा नगर के सबी गरों में उसने अलख जगाई आटा दो माई आटा दो माई तो सभी ने उनको धमका दिया कि मस्टेंडो तुम अपना काम करके क्यों नहीं खाते मजदूरी कर लो कहीं पर मांगने आ जाते हैं या पर सरम नहीं आती है लड़का वापिस चला गया और कहा गुरदेव किसी ने भी आटा नहीं गिया और बहुत कुछ बाते बनाते हैं अब वो शिद पुरुष था उसने कहा कि जा एक बार फिर जा बेटा वो दुबारा फिर गया ऐसे ही वो खाली आ रहा था जब वो वापिस आ रहा था उसी नगर के बाहर की तरफ एक कुमार का घर था और उस कुमारी ने वो पहले दिन भी जाता देखा खाली आता देखा विद्वा थी उसका पती मर चुका था दो-चार बच्चे थे उसके उसके उसने अगले दिन भी देखा कि यह नहीं डालेंगे इनको कुछ इनोंने देना ही नहीं है नगरवालों ने इनको तो माया का बिमान है तो कुमारी ने पूछा उस साधु बालक से के बेटा महराज आटा नहीं मिला अक नहीं माई किसी नहीं डाला तो उसने कहा भाई देख तेरे कुछ देखा मैंने और बेटा मुझे अपने पूत्रों की तरह ममता बन गई है कि मेरा बेटा अगरे से भूखा रहे जाए दो जिन से क्या भी तेगी उसके उपर है भाई मैं कुमारी हूँ जात से कुमारी हूँ और तो ये रोटी लेजा बनी बनाई और अपने गुरुजी से बता देना बेट मनबणियों का ही खाते हैं याकसत्रियों का खाते हैं उसने ऐसा ही किया ठीक हमाई दे दो अब उसने जाते अपने गुरुजी से कहा कि गुरुजी पूरी नगरी में घुमया किसी ने आटा नहीं दिया उल्ट फुल्ट बाते बना रहे हैं बहुत भली बुरी कह रहे हैं आपके बारे में मेरे बारे और बाहर की तरफ एक कुमहरी का घर था, उस ने सारी कान नी बताई उसकी आखवों मासूआ गए गुर्देव और वो कहई दी थी बेटा अपने गुर्देव को बता के फिर ये रोटी खाना ये रोटी उसे ने दी है दो वेक्तियों की तब उसे ने कहा संतने के बेटा तू रोटी खा ले वो खला गी जी बच्चे नो दिन खा लिया पर बेटा इब नू करे रख जब भी खा लूँगा बाद में अर अब तू वापस जा उस माई ने कह दे कि सुर्य अस्त होने से पहले पहले इस नगरी नट्याग दे और जहां भी तू पहुँच जाएगी सुर्य अस्त से पहले पहले वहीं रुख जाना तेरा वहीं बस जाएगी तो तेरा पूरा वन्स चलेगा वाँ पे और उसको बताजे ना किसी से कहे नहीं ये बात जो हम बताने जा रहे हैं रातरी के ऐसे में ये नगर नहीं रहेगा ये सारा खत्म होगा अब लड़का वापस आया उसने सोचा इमाई तो इन्हों कुंगा तो गर छोड़ दे तो या विन्हों शोचे लिए अच्छी आप पत्मोली रोटी खुआ कर मेरा गर छूटी गया तो उसने सारी कहानी बताए कि माई हमारे गुरुजी बहुत पहुंचेवे मापरुस है और इस नगरी से बहुत दुखी होगे हैं कि इन्हों इतना विमान होगए ये राकसस टाइप होगे हैं वगवान से भी निडरते और आया तित्थी को तो वैसे भी आहर करा दिया करते हैं और ये इतनी बकवास कर रहे हैं आज ये नगर माई रातने खत्म हो जागा और अब दिन के बारा वज़े हैं तू निकल जा फटाफट अपने सारे सामान को लेकर चली जा जहां सुर्य अस्त हो जाए दिन छिप जा तू ही रुख जाए तू ही बस जागी है आशी रवाद अगरुजी अब उस से में उसको जहां पर समान लाज जा और चल पड़ी सुर्य अस्त जहां हुआ है वहां रुकी ही तो रातनी के से में वह पूरा नगर उस संत ने नश्ट कर दिया कि इसे राकससों को तो एक के दिन खत्म कर दिया जाए तो अच्छा है तो पूरा नगर खत्म हो गया कहते हूं वहां से फिर वह माई दूर जाकर बसकी फिर वहां लोगे एकठे होगे भी कैसे का उनसारी कान ही बता जी कैसे तो वहां लोगों ने एकठा होका उसको जमीन भी दे जी उसके निरुहा के लिए पैसे भी दे जी उस माई के ठाटम ठाट कर दिये और उनका नास कर दिया तो धर्म त उस निक्की ने अपने पूतर शेउत के बेटा इस नगरी का नू नास हो जागर इसको बचाना है और परमात्मा को इन ही का अन खवाना पड़ेगा नित्याबाद भी गिडगी कती है ये तब इमानी हो रहे हैं ये आसमान में चल रहे हैं अजकर साथ में आसमान पर गूम रहे हैं इनके जुमा के और माया जीव का नास होती है बेटा तो छेव ने कहा माता फिर हम चोरी करेंगे राच ने पिता पुत्र दोनों चोरी करने चल पड़े एक सेट की दुकान में घर में सुराख बना लिया और सम्मन ने कहा बेटा तू बाहर रहना शेव से और मैं अंदर से कुछ आटा तुरा के लगगा केवल तीन सेर जादा नहीं तुराएंगे कुछ भी नहीं लेंगे अब सेव ने कहा पिता जी आप इस लाला जी की पहुंट यहां के राजा तक है और आप पकड़े गए तो पिता जी आपको सूली तोड़ देंगे ये लोग है और मैं बालक हो मैं पकड़ा भी गया तो मुझे बक्स देंगे तब समन्मन ने कार नहीं बेटा अगर तेरे कुफासी दे दिया तो हम किस कारण जीएंगे तब सेव नहीं माना करने पिता जी मैं बालक हूँ मुझे मेरी इक्समा हो सकती है ऐसे कहते कहते उस सुराख के अंदर से सेंद के अंदर से पाड़ लाराखी ती ती तो सम दिलो उसके अंदर से शेव गुस गुस समन्ने कहा वेटा तीन से जादा निलाना अंदादासा तीन से लेयाना तीन किलो अब सेव ने अंदेरे मा आठा डूंडया अंदादासा अपना ने डाल के तीन बुक्र और चालन की त्यारी करी इतने में खुडका हो गया आवाज होगी जोर की एक्तरा जूपा पैर टेक गया वो एक्दम बहुत जोर का आवाज वाई वही तो बनिया वही सो रहा था वो जाग गया लाला जी और पकड़ के उसको वैंददी पकड़ लाया फिर पिछान लिया अच्छा तो तो समन्न का है समन्न का रहा बगतों चोरी करन लाएगे पकड़ लिया तो सेव कहन लगया लाला जी सोर ना करे तीन से राटा लिया है हमारे घर गरुजी आ रहे हैं उनके लिए भोजन करवाना था तो लाला जी कहन लगया अच्छा अच्छा रहे चोरी तो वो करवा रहा तुमारा गुरू वो चोरी करवाने आता है यहां पर ठीक है आज वरा इस आवाद नेर सेव भी सुन गया, उन्होंन सोचा वेज धुलम हो गया, गुर्देव को आहर्त करा नि सके, अब ये सुबह गुर्देव की बेजती करेंगे ये लोग, राजा के पास पेस करेंगे, और ना जाने के सजा दिवावंगे, जब लाला जी न उसको पकड़ना च और कहा पता जी मैं तो पकड़ दिया अब लाला जी ने, और आप ले जाओ इसको, गुर्देव को बोजन करा के सिखर रवाना कर देना, अब सम्मन लेकर के उस आठे को गर पे आगया, नेकी ने पूछा पुत्र कहा है, सारी कहानी बताई के लाला जी ने पकड़ दिया, और हो सकता है, कल वो गुर्देव को भी पकड़ के राजा के पास पेस करेंगे, और कैरा था वो लाला जी, के चोरी तो इनके गुरू कराते हैं, ये तो ठीक आदमी थे, कभी चोरी करते नहीं थे, अपना मेहनत करके खाते थे, और कल राजा के पास जाकर के इसको इनके ग करदन निकाल ले, और चाहे इतने अंदर गुषके काटना पड़ो, उस बच्चे का सिर काट रहा, नहीं तो बात बिगड़ जागी, कल बच्चे को पहचान लेंगे, और सारी बात बिगड़ेगी, अब सम्मन लेकर हाथ में करद इतनी दंबा चक्कू, और पहुंच गया, उदर से सेव के मन में भी ही प्रेणा थी है, बगवान मेरा पिता जी मेरा सिर काट ले जा किसी तरह है, और लाला जी फिर डृच जागा, कहीं जिकर नहीं करेगा, कहीं नहीं बताएगा, अब सम्मन जब आया, सम्मन ने कहा कि बेटा सेव, दो बात जरूरी करनी है, एक आ तुम सिर निकाल ले इस सुराक से बाहर, फिर तुम नहीं मिल पाऊंगे बेटा तुझे पकडा देंगे पुलिस को, फिर पिता पूतर को मिलने नहीं देंगे ये लोग, दो बात तुरे कानमा बताऊंगा, उदर से सेव ने कहा लाला जी मेरा पिता जी आया हुआ बाहर है कोई दुरूरी काम बताना चाहता है, एक बार मुझे छोड़ दो, सेठ विला तु भाग जागा, ऐसे कैसे छोड़ दो, तु भाग जाएगा, उसने कहा नहीं भागूंगा मैं, आकर नहीं कोई विस्वास नहीं, अब सेव ने कहा कि आप मेरे पैर कर सावांज दो, इतना धिला छोड़ जो कि मैं केवल गर्दन बार निकाल लो, बिल्कुल फ्री ना करो, अब लाला जी ने सोचा वह एक तीन शेर चूनने तो ले गए हैं बिचारे, डीला बांद दिया रसा, थाम्र के बांद रख्या था, और कर दिया डीला बतला ले, उनने शेर बार निकाला, जब बार सेर निकाल लिया तो सेव बाट इंजार कर रहा है कि पता जी कोई बात कहे, लेकिन बाप था, आत पीछे का पीछा रह गया, वो करद छुपा रखी थी, तलवार छुपा रखी थी, तब उस लड़के ने कहा, बारा तेरा वर्स के बच्चे ने कि पता जी, मेरी बाप हो, तो मेरी गर्दन काट ली जाओ, इतना कहते ही, संबन में भी करंट सा आगा, और वेट्टे की गर्दन काटका है, सीसन अठा ले गया, नेकी वोली इसको ताकमा रख जाए, यानि अलमारी के एक हिस्से में, और फिर कहा कि अब तू फिर वापस जा, नेकी वोली इस स्रील को अपने घर ने रखेगा, कि तो बार फेंका होगा, वो इस डरसे के कहीं तेरे उपर कतल का केस ना लगा देंगे, अब लाला जी ने देखा कि तो लड़के कि अत्या होगी, तेरे नामन डैजा आगा, तू मिर गया, उसने बच्चे का पकड़ी बाजू, और ग फद्धन के, उस पजावे में फेंकाया, और उदर से जल्दी वापे साकर के लाला जी ने अपना जो सुराकर कैसा चोरी करने के लिए, वो निसान भी मिटा गया, फटा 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 रात में वो इटे लगा लगू का उसको अपर पलस्टर कर दिया, मड़ पलस्टर जैसे पहले हो रहा था, शुकी, वीटी, मार, मूर के, ऐसा कर दिया जैसे चोरी हुई ही नहीं थी, अब सम्मन जब वहां पहुचा, वापस देखा, लड़के के जो गसीट कर ले गया था साव को वो चिन, उन निसानों के साथ साथ, जहां भी वो लड़का का धड़ पड़ा था उठा लया और अपने घर पर कमरे में रख दिया, उनका उद्ध से ये था कि इस गटना का किसी को पता ना लगे, और कहीं हमारे पिता जी की वेजती ना हो जाए, हमारे गुरु जी की वेजती ना हो जाए, अपने अत्मों, एकलोता पूतर, वो मरा पड़ा है, और मार पूर लग रही है, गुर्देव के लिए, अपने बगतों के लिए, तीछी के लिए भोजन बना रही है, और सम्मन ने कहा था, रोई ये मत ना, रोगे ते गुरु जी को पता लग जाएगा, फिर भोजन नी खाएंगे, बूखे हैं कल के, बनेकी भी कहने रही है, मैं बिल और कहा महरादी भोजन पालो, या उन्यों वोखत से उठा दिये, अख्खा पी कर से ले जाएंगे, बाद में कहीन को पता लग जाए, वोखत से भोजन बना दिया, प्रमात्मा कबीर देव जी साथ में वो दोनों भगत, आका बैठिये, लाइन में, पंक्ती में, तीन पात आज एकठा ही बैठ कर खाएंगे, अब फसकी बात संबन कहता है, नहीं, गुर्देव, आप खाओ, आप तो बाद में खालेंगे, आपको भूख लगी है, कल के भूखे हो, प्रमात्मा बोले भी नहीं, जो मैं को ऐसे करो, उन्होंने पांच पातरों में डाल दिया, गुर है, और जूट बोलेंगे तो मरगे, साची बोलेंगे ते रोटी खानी, बहुत चिंतित होगे, बहुत चिंतित होगे, और ये तो टेंशन फरी प्रमात्मा है, टेंशन फरी करने वाले हैं, उन्हें नहीं पूछा मालिक ने, कहा के, आओ सेउ जी मिलो, ये परसाद प्रेम और सिर कटते हैं, चोरों के, सादों के नित्क सेम, कहते हैं, सेउ धड़ पह सीस्ट ड़ा, और आबेठा पंगत माहें, और नहीं निसानी गर्दन कहीं, ओ सेउ अकनाहीं, बोलो सत्गुर्देव, बंदी छोड कबीर परवेश्वर जी की जयाएं, अर माता पिता ऐसे देख रहे हैं, निसान डूढ रहे हैं, बच्चे गए, उठकर गए जाकर देखा है, धड़ कहीं वहां तो नहीं है, धड़ देखा नहीं है, ताक में सीस्ट देखा, अलमारी में नहीं है, वहां रकत के छीटे लगे पड़े है तो पुन्यात्माओ केवल एक लक्षन से केवल एक लक्षन से भगवान की पैचान नहीं होती अब आमने सिर्फ श्री किरसंद जी को एक समतकार से के मौर्ध हुज राजा के पूतरता मौर्ध हुज को आरे से दो फाड़ किवा के मिरत हो गया था उसको जीविट कर दिया हमने उसको परमात्मा की संग्यामे ले लिया और आज तक गुनगान किये जा रहे और ये परमात्मा का इतियास उनकी जीवन लीलाएं भरी पड़ी हैं इनको क्यों नहीं हमने सविकारा क्योंकि परमात्मा से परीचित नहीं था कोई जो महापुर्श परमात्मा से परीचित हुए उनकी भी किसी नहीं मानी जिस कारण से अभी तक ये परमात्मा हम तक परीचित नहीं हुआ और हम इसको पहचान नहीं से के जिस कार्म से हम भटक रहे हैं अपने अत्मों दूसरा लक्षन भगवान का क्या बता है कि जैसे भगवान निर्दन को दन्वान बना दे रंक को राजा बना दे इसके लिए स्रीकर्शन जी को किसलिए हमने भगवान माना था कि विपर सुदामा का एक मकान बना जिया था अपने आत्मों ब्रामन हो तो सुदामा जैसा हो सुदामा जी और स्रीकर्शन जी ये कलास फैलो थे सह पाठी थे कर्मान उसार स्रीकर्शन जी द्वारका के राजा बन गए और विपर गरीब था इतना गरीब था कि उसको कभी-कभी तो बच्चे भुखे सो जाते थी और वो अपनी पतनी को बताया करते थे सुदामा जी कि मेरे द्वारका के जो राजा है श्रीकर्शन वो मेरे सह पाठी थे कलास फैलो थे बहुत ही अथे हैं मेरी बहुत सर्धा करते थे ब्रह्मन होने के नात्य मुझे पुझे समझते थे हम सैपाठी होते हुए हम उमर होते हुए मेरा इतना आदर करते थे अब सुदामा की पतनी ने कहा कि फिर आप जाओ राजा से कुछ मांग लाओ हम बहुत दुखी हो गए हैं टोटे में अब सुदामा जी कहा करते थे ब्रह्मन का का मांगण का नहीं होता है जो मांगए सो बढ़वा कि यह दर दर फ्रे अगयनी अर्जोगी जोग संपूर जिसका मांगण आप पीवा पानी ब्रह्मन का का मांगण का नहीं होता है हम अपनी कथा कहानी कहकर के पैसे थोड़ी बहुत दिख्शना ले सकते हैं मांगेंगे नहीं कोई अपनी अर्फ सुछा से दे तो सुदामा जी भरमित में किया करते थे जनता को सथ कथा जी तनान को ग्यान था उतना ही बताते थे तो जनता का एक सोभाव है कि जब तक उनको कोई पाखंड ज़्यादा ना दिखाए उसके साथ नहीं लगते तो सुदामा जी किस्ति थी गड़ी गिरगी बिलकुल बहुत बुरा हाल हो गया पत्नी के बहुत बार कहने के उपरांट सुदामा जी ने सोचा या रोज लड़े है चल आज एक चक्कर लगाया था हूँ उदर से पहले जैसे आपना जाते हैं कोई तो फल ले जाता है कोई मिठाई ले जाता है यह पहले से ऐसी थी कि कुछ रस्ते में और कुछ वहां आदर सत्कार के लिए जिस मेमान के जिसके भी जाते थिरिश्तितार के हैं लेकि जा करते कुछ पदार्ट अब गरीब ब्रामन क गर्पर कुछ नितास की पत्री ने थोड़े से चावल भून के बाइन दिये अकले ये सतकार के लिए ले जाओ राजा के गर श्रीकर्सन के गर अब आप जी ने सुदामा जी की कथा तो बहुत बार सुनी है अब देखो श्रीकर्सन जी सतोगुन प्रभू है विश्नु जी अ तो भी उन पर क्रोध नहीं करया था इतने नेक आत्मा के हैं अब सुदामा जी के फटे पुराने कपड़े दौर पर जाके खड़ा हो गया महल के राजदरवार के दौर पर उनको कहा कि जाओ भी कहो श्रीकर्सन जी के आपका मित्र सुदामा आया है श्रीकर्सन जी को पता अपने आत्मों श्री किर्शन जी ने पूछा कि और मित्र सुना बच्चे परिवार कैसा है तो सुदामा जी ने कहा वगवान आपकी रजा से से कुसल है किसी चीज़ का कोई अभाव नहीं है आपका पंज़ा तो हमारे सिर्पर है अपने आत्मों ये भी ब्रामन है श्री सु आपके तू कुछ पैसे दे दे कुछ धन दे दे मेरे को कहा कि आपकी दया से ठीक है सब मोज हो रही है कोई अभाव नहीं किसी वस्तुग है अब श्रीकर संदी को पता लग गया उसकी सथीची को देखकर फटे फुराने कपड़ी रत तो रात वहाँ पर बेज दिया विश और उदर से एक अपता दस दिन सुदामा जी को अपने पास रख लिया घर जाने दिया नहीं अब अपते दस दिन के बाद या दो भी समय था उसके बाद सुदामा जी चलने लगे कि मुझे अब आगया दो बच्चों को संभालू जाकर श्रीकर संदीन जी ने उनको एक सु सोच रहे हैं सुदामा जी रस्ते में के वह देखे मितर मेरे से नहीं पूछा है मेरे से नहीं पूछा है और तो कुसल है क्या उसकी हांक पूठगी थी मेरी की सतीची थी क्या श्रीकर संद को पता नहीं चला कि मैं कितना कंगाल हूं है और मेरे पूछा है मेरे से को आना च जंगली लोगों ने सोचा कि कोई सेठ आ रहा है, इतने गजब के कीमती कपड़े पहन रहा है, और अवस्य पैसे पाऊंगे, उन्होंने देखे उसकी जेब डटोड़ी कुछ भी को जा, वह कपड़े का इड़ी है सारे, वह दोटी भी खोल ली, वह कपड़ा वितार लिया, नकी मतलब था, नंगा हो गया कती, अब उसको इतना अतावास हो गया कि भगवान के बारे मैंने गल्ट बोल जिया, सजा मुझे इसलिए मिली है, अब घर जाकर देखा, उसका तो सारा कुछ माहोल बजल रहा था, इस कारण से स्रीकरसंदी को भगवान मान लिया कि उसने, बगवान श्रीकरसंदी ने सुदामा का महल बना जिया, अरे ये तो एक मुख्य मंत्री में तरोजा, इतना सारा तो दे दे आजए, और ना कल्यान श्रीकरसंदी का, ना सुदामा जी का, जो असली उदे से हमनुस जी ने का, वो तो नो का नो रहगा, दोनों का, अब सुना लुहार था, तैमुर लेंग नाम का, इतना गरीब था, वो अन्य सहुकार सिट, पैसे वाले विक्तियों की भेड़ बकरियां चराया करता था, और वो उनको वरस में छे महिने में कुछ कनक दे देते थे, पहले ऐसा ही होता था, कपड़े दे देते, कुछ, या गेहूं, आ करती हो चुकी थी, उदर से वो उससे भी गुजारा नहीं होता था उनका, तो एक लुहार के एहरन पे, वो ओवर टाइम करया करता, स्याम ने आ का उसका चोट मारा करता, जैसे कोई चम्टे पल्टे बनाया करते या फाली फुली ठीक बनाया करते थे, ऐसे गुजारा हो र कि माता बड़ी धार्मिक परवर्ती की औरत थी, कोई भी सादुसंत्य अतिथी आ जाता था उनके दुआर पर, आप भुखे सो जाते थे, लेकिन अतिथी को आहर कराते थे, कई बार तो ऐसे सतिथी आई है कि अपना आहर अतिथी को खिला कर वो मा बिटा भुखे सो जाते अब परमात्मा कबीर परमेश्वर जी एक जिंदा महात्मा के रूप में आए और तैमर लंग बकरियां चला रहा था, भेड बकरियां चला रहा था सावकारों की, और वो बकरियां आसपास चल रही थी, वो बैठा था वर्क्स के नीचे, भोजन खा लिया था उसने, तब आए, सलाम वालेकम कहा, अब तैमर लंग ने उसका परती उतर दिया और कहा, भगवन अतिथी को, क्योंकि सुभाव था उनका मा बेट्यां का, अतिथी को भोजन की अवस्य पूछते थे राच चलते को, तो परमेश्वर से कहा, उसने तैमर लंग ने के बाबा भोजन तैमर लंग ने कहा, भगवन, हम बहुत गरीब हैं, आपको आहर अवस्य कराएंगे हम और आप यहां मेटी बेड़ बकरियों को देखना, मैं भोजन कर चुका हूँ, पहले आ जाते तो भगवन, मैं अपने आहर से आपको आहर देता, लेकिन आपको आहर अवस्य कराएंग यह हमारी माता का हमें एक संसकार डाल रुक है, आपको बोजन बिना जाने ने दूगा मैं बगवन, और आप एक ध्यान रखना, कोई बेड़ बकरी गुम ना हो जाए हम बहुत गरीब हैं, एक भी बकरी अगर गुम होगी तो हमसे उसके पैसा नहीं दिया जाएगा, आप प्रमात्मा बोले जाओ बेटा, मैं खूग समाल के रखूँ है, नगरी से बाहर खेतों में बकरीया जंगल में बैठी थी, चर रही थी, बगवान वहां रखवाले होगे, पाली खड़े होगे, तैमुरलंग घर पे आया और कहा माता, एक साथ धूग उखा है, बोजन बना एक रोटी का याटा था, वो ही लेकर चल पड़े, श्याम को भी नहीं था उनके पास, और मा ने कहा बेटा, मैं दरसन भी करेंगी, और साथ चलोंगी, लोटा पानी का ले लिए अजल का, और रोटी लेकर चल पड़े, अब वो आई, आके कहा महराज मोदन खालो, रोटी रखती, अब परमातमा खाना खाने लगे, माई ने कम से कम चार पांच बार प्रार्थ ना करीब हगो नाम गरीब बहुत है, उनको पता होता था कि सादो संद फकीर होते हैं, आशिरवाद देजें तो मालो माल हो जाया करते हैं, और ये भी मानते हैं कि ना जाने परमातमा क स्वेस में आ जाव है ये आम कहावत थी तो माई ने बार-बार कहा प्रमा तुमा ने एक रोटी खाली लोटा पानी का पी लिया तब क्या किया खड़े होकर के एक बकरी बंदन की बेल पड़ी थी चैन वह अच्छी लबी होती है उसको ऐसे तीन चार बार कठा करका इतनी कर लिए जैसे मोड माड़क है उस तैमुर लंग के कमर में मारी है एक दो तीन साथ मारी उसके कमर मा है और फिर लात मारी मुक्के मारे अब माईने सुचा यू बाबाजी चंगर गया तुने कई बार इसको टोक दिया ना मामे धन दे धे धन दे धे अम गरीब है यEveryone मेरे से जोगना नराज हो गया और मेरे बेटे को पीट डाला तो कहा माराजी मेरे बच्चे से क्या गलती होगी इसको किस लिए पीट रहे हो तो प्रमात्मा ने कहा कि माई जो पहले मैंने साथ ये संगल मारी है ना बेल मारी है यो तेरे वेट्टे को साथ पीडी का राज दे दिया तेरे वन्स को साथ पी डी का राज बख्ष दिया मैंने और साथ पी डी के राज के बाद फिर तुम्हारा राज्य जो है छोटे छोटे टुकुडों में बढ़ जागा इसलिए लात और मुक्य मारे है अब तैमुरलंग की मानस हो जाबाबाजी तो मेंटल है यो यो तो पागल है अमारे गर पर रुटी खान का भी उतनी अर्साथ भी डीगाराज कैसे होगा हमें प्राप्त ये कभी हो ही नहीं सकता इतना सोच रही थी इतने में परमात्मा एद्रश हो गए पहले तो मालिक ने उनको सिक्षा दी थी कि भाई तुम किस दर्म से बिलॉंग करते हो किस सम्मदों ने बताया था कि हम मुसलमान है परमात्मा ने कहा मुसलमान वो है तो मास छू है नहीं अर्तुम मास खाओ नभी महुम्द नमस कार है राम रसूल कहाया एक लाख हसी को सौगंग जिन ही करत चलाया अरस कुरस पर अलह तकत है खलिक बिन नहीं खाली और वो पैगंबर पाक पुरस्ते साहिब के अबदाली और क्या पताया परमात्मान है कि हम मुम्मद को वहां ले गयो अपने लोक में इच्छा रूपी वहां नहीं रहो उल्ट मुम्मद मेल पठाया गुज बीरिज एक कलमा लाया रोजजा बंग नमाज कही रे बिसमल की नहीं बात कही रे ये तो तुम गव मारते हो बकरे काट कर खाते हो ये आदेस नहीं है तुमारे हदरत मुम्मद का उसे नहीं तर रोजजा बंग और नमाज ये ही कहने करने को कहा था अब तुम ये गल्द कर रहे हो और प्रमातमान कहा था कि नाम लो तुम दोनों जिने मैं उपदेस मंतर दूँगा मंतर करना और तुम माला माल हो जाओगे ये कुंसी बात है लेकिन मास नहीं खाओगे कोई जीव इनसा नहीं करोगे अब उन्होंने सोची वह किसी तरह मारा गुजारा हो जा और ये सारी हमर ली थी नाम ले लिया था तो परमातमान रुट्टी खाई थी और खाना खाका फिर मारी उसका लातर गुज़ से शंक्र फिर मारा गुजारा नहीं परमातमाने कहा कि तिरे बेटे को साथ स्पीडी का राज दे दिया अब वो अबू डिया का गले नहीं उतरे अक्या सारी जूट बोल लाई थै जब वो अंतर जहान हो गे अब वो दोनों मा बेटा कह tw 입ख भगवान थे अऔर बेटा कğimiz मा मेरे एक बी नहीं लगी मेरे तो कती दरत नाम का चीज नहीं मेरे को महसूस नहीं हो रहा जो पाइथा, मैं मजा कर रहे थे भगवन तो, दोनों रोवा माँ बिटा, कि हमने गल्द बोल दिया, ये तो भगवान थे, अल्ला की जात थे, कोई फरिष्टा थे, क्योंकि हम अल्ला मानते हैं ना, वो कहते हैं भगवान आकार माता है नहीं, जैसे भी उनकी ओली-बोली सो अपन आया तैमूर लंग को परमातमा वो इस जंदा रूप में दिखाई दी और कहा बेटा, जिस एहरन पर शाम के समय जो तू सेवा करता है लोहार के गर पर है, अच्छो उस दिन उस तैमूर लंग जब चोटे मार रहा था एहरन के ऊपर गणते हैं, लोहे को सीधा कर रह था, थोड़ी सी दूरी पे, पांचेर फुट की दूरी और उस में से इतनी चीटिया निकलाई बहुत गुनी, आस पास नो काली जमीन होगी, और वो क्या सोच रहा था कि या अल्हा तेरी लिला तू ही जाना है, एक सीख जितने बिल में, यह क्रोड़ों चीटियां कैसे सम में, शौपन में उसको कहा बेटा तैमुरलंग, जहां तूने आज स्याम को चीटियां देखी थी, वो बिल देखा था, वहां बहुत सारा ख़जाना है, उस एरन को तू मोल ले ले, एरन के सथान को, वो ऐसा बीस-तिस, पचासे खुट की जगए थी, और पचासे गज जग होगी, तू उसको मोल ले ले, और उसके नीचे ख़जाना है, एकदम परगट ना करना, पहले कुछ बकरियां ले आना, फिर बेच देना, फिर घोड़े ले आना, बेच देना, ऐसे लोग समझेंगे, कि इसने व्योसाय में वर्दी होगी, ऐसे करना, तो अपने में बतला रहे हैं परमातमा से, कि भगवन हमारे पास तो पैसा ही नहीं है, वो एहरन आला हमें देगा ही नहीं, तब परमेश्वन ने कहा कि ये मेरा काम है, तो प्रार्थ ना करना है, अब कहते हैं, करे करावसाय या मन में लेर उठा, दाद दो से दर जीव के आप बगलो जाए, ज से दूसरी साइड मा है, और यदि कोई इसको मूल ले ले तो मैं वहाँ अपना अहरन डाल लो, परमल इच्छा वरी इसके, तैमर लंगना प्रार्थ ना करते हैं, सुबह उठके उसने अपनी मा से कहा, कि मा आद मातमा जी दिखाई दिये थी, वो फकड फकीर दिखाई दि तैमर लंगने कहा, मा, मेरे सब याद है, ऐसे ऐसे कहा था, अब माता जी ने कहा, ठीक से बेटा, देख ले कोईसिस करके, अब जो ही स्याम के समय, उसने जाकर के एहरन के मालिक से कहा, कि वाई, मैं भी ग्रीब आदमी हूँ, आप मुझे यह एहरन दे दो, कुछ एक वरस क के लिए, उधार दे दो, मैं फिर पैसे दे दूँगा, आपके मुझे, यह मैं भी अपना कोई गुजारा कर दूँँ, छोटा मोटा काम करें, तू कहन लेगा, भी मेरा फिर तुम कब पैसे दोगे, कब दोगे, इसका, एक वरस में दे दूँगा, मैं, तूसने कहा, एक व अहरन भी छोड़ दिया वहीं पर, वो प्रणा सा हो रहा था और उसने अपना नया साजवाज जोड़ दिया दूसरे पलाट में, मा बेट्या ना दोनों ना उसके चारों तरफे कच्छी द्वार बना ली, तिन तिन चर चर फुटकी, पांच-पांच-चर फुटकी, और द देख्या खोड़ गया है, उस में सचमच खजाना, हीरे, पने, जवाराद, सोने की महरें मिली, अब उसने उसी तरह सुरू कर दिया, पहले गोड़े, बेट बकरी लाया, वो बेच दी, महेंगी सस्ती जैसी भी, फिर गोड़े खरीद के लाया, वो बेच दी, महेंगी बकर बेचे सस्ते, तो आम जनता को तो न्यू होगी, वे तैमुर लंका हाथ पकट लिया, वगवान ने, इसको वेपार में, वेवसाइब में बहुत बेनिफिट होन लाए गया, आचा बढ़िया, अपना मकान बना लिया, एरन को भी पकासा कर लिया, अब पहले वो जो पाली ज चारा लेकर आ रही थी एक लड़की, युवा लड़की नगर की, उसको जबरदस्ती उठाने की चेस्टा कर रहे थे, वो राजा बहुत ऐस्याई था, बड़ा निकमा था, ऐसे बेहन बेटियों को उठा ले जाता था, किसी की हिमत नहीं पढ़ती थी, उसका कोई विरोध कर सके, अब उस लड़की ने आवाज लगाई रहे तैमुरलंग, मेरी रक्षा करना भाई, मेरी रक्षा करना, अब तैमुरलंग ने देखिया, भी कौन छेड़ रहा किसी बेटी को, अब ये सूरवीर होते हैं जो, वो नहीं रुख सकते, किसी पर अत्याजार देख नहीं को गोड़े पर डालन लग रहे थे, उगना जाते हैं उन्हों का मट आए मट लट मारे, सारें का कट आए कट मारे, फिर उन्होंने वो कईजनी थे, वो अकेला था, वो पीट दिया बहुत ज़्यादा, यानि मर्त करकर डाल दिया, अक मार दिया इसको, लड़की को ले गए थे वह, जिसमें वो हौश में आया, उसको पता चला कि जल्म हो गया वह, तो उसके मन में ये आया कि मैं, हे बगवान, ए अल्ला, मैं राजा बनूं, और इस राजा को सबक से खाऊं, उसके बाद जबरदस्त खटक लगी थी, चसक लगी अंदर, कसक, लेकिन गरीब आजमी तो कुछ भी सोचता रहे कैसे पार पड़े ची, पर जब उसके पास यो धन हो गया, उसके फेर हुआ ये अंगडाई क्यूटी का असरिवाद परमात्मा गया, उसके वही एक टारगेट फेट हो गया, कि मैं इस राजजानब के राजजी को प्राफ्ट करूँ, उसने जंग इसे देखो, ये राजजा जो हबना नकमा है, अपने गाउं की आसपास के इलाके की बेहन बेटियों की इज़त लूटता है, इसने कुटांगे, सारे हो लिए चारक, ठीक सब आई, अब बालक हो है, युआ बलक, यंग बलट, उसने उनको समझा दिया, भाई, इसके लिए तलवार बनावांगे, और सेना बनावांगे, और सब को एक एक रुपया महिने का दिया करूंगा तुम्हारे को, अपने रिस्तेदारों को और सब को बला लओ, जवान जवान बच्चों को और बतावने किसी को, और कोई पुछा तो कह देना, कि हम फोज में बरती होगे, तो उन्होंने ऐसा ही किया, आजारों की संख्या में सेना ट्यार कर ली, तलवार बना ली लुआर थाए, डाल बना ली, और भी सही हो कर लिया कई बच्चों ने लुआर किया ने, कहने का भाव ये है, गोडे ले ली तलवार ले ली, धन होए गया था उसके पास, सुबह से राजा का किला गेर लिया जाके, राजा ने कहा अपने मंत्रियों से कि किस ने आकरवन कर दिया, अब देखा थोड़ा बहुत सुबह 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 सा सुर्य उदे होने ही वाला था, मंत्रियों ने कहा जी ना जाने कितनी सेना है, चारों तर्व से हमें घेर लिया है और सेना का कोई अन्त नहीं है कोई हजार नजर आ रहे हैं और अब और कोई विकलब नहीं है सरंडर करना पड़ेगा उसने आवाद लगा जी कि या तो हथियार डाल दे सरंडर कर दे नहीं तेरे को खतम कर देंगे राजा ने कहा वही ठीक देखा खड़ा होकर सुस्मू जहां तो को देखा सेना सेना देखा परमातमा ने एक जार क्यों बीस जार दिखा दिये और उस राजा ने तुरंट सरंडर कर दिया अब वो पकड़ दिया राज़ा उसकी सारी सेना को काबू कर लिया लेकिन उससे में उसमें दया थी शेस परमातमा का आदेश था उसके याद थी उस राज़ा को उसने मारा नहीं और कहा तुझा चला जा किता और अपना करके रुटी खा ले वो छोड़ दिया मारा नहीं लेकिन उसके सासन राज़ पर कबजा कर लिया इसी परकार फिर दूसरे राज़ा को कह जिया संदेश साब इस वाज़ा कि या तो सरंडर कर ले और ने युद के लिए त्यार हो जा उनको पता लग गया वह जब पहले वारा जो राज़ा था वह बहुत सकती साली था वह नोरों की दिरिश्टी में जब उसी ने सरंडर कर लिया तो सभी ने कहा कि हम युद नहीं करते आप अपमारा रज्य पराप्त कर लो तो उसने उसका भी रज्य पराप्त कर लिया करने का भाव ये है तैमुर लंग दिल्ली पहुँच गया तैमुर लंग वहां से सेना ले करके दिल्ली तक आगया दिल्ली के राजा को बगा कर उसको प्राजित करके वहां अपना एक नौकर जैसे वाइसराय छोड़ देते थे पहले ऐसे एक जो है सबॉर्डिनेट बठा दिया वहां पर उसको राज दे दिया वहां का के तुँ एक साल मैं मुझे इतना इतना इसका टेक्स देगा और वो अंतरगत रहा आधीन था उसी के तैमुर लंग अपना अत्माओ तैमुर लंग से लेकर औरंग जेब तक साथ पीढ़ी यानि साथ पीढ़ी ने राज किया औरंग जेब के बाद दिल्ली का जो राज था वो छोटे-छोटे टुकरों में बटी गया था परमातमा ने एक रोटी खा कर तैमुर लंग को साथ पीढ़ी का राज दे दिया अब यू तैमुर लंग बगवाद्या में बढ़ गया बगवान बूल गया गढ़ी माया होगी थी फिर परमातमा मिले इसको एक दिन सिकार में गया हुआ था ये और इसको एक समतकार किया इसके साथ और इससे पूछा के तू दो कोड़ी का आदमी राज बूल गया भगवान को उसके बाद तैमुर लंग परमातमा सिब अक्समा यातना की नए सिरे से उपदेश लिया फिर अपनी भगतिया की कारी बना अब कहते हैं जो देखो परमेश्वर कबीर देव जी ने एक रोटी रोटी तैमर लंग कुंदी नी ताते साथ बाद साहिली नी एक रोटी खाकर साथ पिड़ी का राज दे दिया और श्रीकर्शन जी ने एक मुठी चावल खाकर के वले एक मकान बनाया था सुदामा जी का अपनातमाओ गीता जी अध्याय नमबर दो के स्लोक नमबर चालिस में कहा के अरजुन जिस समें तुझे पूर्ण परमातमा समर्फ बगवान की जानकारी हो जागी उस से प्रिचित हो जाएगा उस समें तेरी आस्था इस प्रकार रह जाएगी जैसे बहुत बड़े जलास्य की प्राप्ती के उपरांट छोटे जलास्य में जैसी सरधा प्राणी की रह जाती है जैसे एक छोटा सा जलास्य तलाब होता है एक छोटा सा जोहड होता है जिसमें वर्षा हो जाती है तो वो भर जाता है और उस पर पहले सभी व्यक्ति, सभी मनुष पसु पक्सी इन जलास्यों पर आस्रित रहते थे उसी से अपना गुजारा करते थे, उसी से पीटे थे, उसी से ले जाकर नाते सनान करते थे उसी से अपना कोई पेड़ पोड़ किसे चाहे करका उनको फलों के योग बनाते थे और कहते हैं उन वेक्तियों को जो चोटे तालाब पर जलासे पर आसलित हैं यदि उसमें एक वर्स वर्सा ना हो तो वो सूख जाये और उसके आसलित भी पेड़ित हो उसके आसलित भी मर्तू को पराप्त हो जाएं प्यासे मर जाएं और उन वेक्तियों को कोई बहुत बड़ा जलासे यानि बहुत बड़ी जील जिसमें दस वर्स वर्सा ना हो तो भी जल समाप्त ना हो और उनको वो जील मिल जाए उसका पता लग जाए उजलाशे का फिर उन विक्तियों की सरदा जैसी उन छोटे तलाबों में रह जाएगी अब अंडरस्टूड है पुनात्मों जिस विक्ति न वो जलाशे मिल गया उस समय में तो तुरंट वहां से अपना ठाक गुदर और वह पहुंच जाएंगे उजील के किनारे पर कोई न रहा उस जोड़ के उपर देख वरस वरसा ना हो तो भी सुकर आसरत भी मरें कहने का भाव यह है कि उन तालाबों का जल बुरा नहीं था वो छोटे दलाशे बुरे नहीं थे लेकिन प्रियाप्त नहीं थे इसी परकार ये परमा विश्णो महिस रद्गुन परमा शद्गुन विश्णो तमगुन शिवजी और इनके पिता ये ब्रहम इनको हम बुरा नहीं कह सकते कि इनमें कोई सकती नहीं लेकिन इनकी खिस्मता से हम प्रीचित होगे इनके सामरथ्थे से हम प्रीचित होगे कि ये हमें कितना तो दुख ही देंगे ये अपने तरफ से कोई प्रीवर्तन नहीं कर सकते और समर्थ प्रमात्मा पूरुन प्रमात्मा कवीर देर जी कहते मासा घटैना त्यल बदै विदना लिखे दुलेख साच्चा सत्गुर मेट कर उपर मारे मेखो समरत का सरनाग हो रंग होरी हो कभू नहो एकाज राम रंग होरी हो बोलो सत्गुर्दे विव हो प्राँ था कर दो TO क्या बाश्य quarं